हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel your study guide पर। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हमसे एसएससी जीडी में दोस्तों जो पिछले तीन या चार साल के पीवाईक्यू हैं हिंदी साहित्य से लेकर उनके क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं। आज के वीडियो में दोस्तों हम सौ से लग सौ से लेकर लमसम डेढ़ सौ क्वेश्चन इस वीडियो में हिंदी साहित्य के करने वाले हैं। ऐसे क्वेश्चन है दोस्तों जो बार बार रिपीट होते हैं आप सभी के एग्जाम में, उन्हीं क्वेश्चनों को मैंने यहाँ पर पुटअप किया है। पिछले चार या पाँच सालों के क्वेश्चन पेपर को मैंने देखा और जो क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहे हैं उन्हीं क्वेश्चनों को दोस्तों मैंने यहाँ पर पुटअप किया है। और दोस्तों इसलिए आप सभी वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखेगा और लास्ट में दोस्तों देखने के बाद आप ये भी कमेंट बॉक्स में ये भी बताना कि आप सभी को वीडियो कैसा लगा। अगर आप सभी को इस क्लास की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, जिसकी लिंक मैं आप सभी को डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, वहां से आप जुड़ जाइएगा। वहां पर एक बार वीडियो देख लीजिएगा, एक बार पीडीएफ पढ़ लीजिएगा ताकि आप सभी को क्वेश्चन पूरा याद हो जाए। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं, क्योंकि दोस्तों एक एक क्वेश्चन जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन ही लिए गए हैं इस वीडियो में। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन, किस युग को आधुनिक हिंदी का किस युग को आधुनिक हिंदी कविता का सिंह द्वार कहा जाता है? किस युग को आधुनिक हिंदी कविता का सिंह द्वार कहा जाता है? इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? भारतेंदु भारतेंदु युग जो है इसे हिंदी हिंदी कविता का सिंह द्वार कहा जाता है। आगे देखते हैं, द्विवेदी युग के प्रवर्तक कौन थे? द्विवेदी युग के प्रवर्तक कौन थे? तो इसका राइट आंसर क्या है? महावीर प्रसाद द्विवेदी। कौन? महावीर प्रसाद द्विवेदी जो थे वो द्विवेदी युग के प्रवर्तक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिंदी का पहला सामाजिक उपन्यास कौन सा माना जाता है? हिंदी का पहला सामाजिक उपन्यास कौन सा माना जाता है? तो राइट आंसर क्या है? जो है भागवती। भागवती भागवती जो है हिंदी का पहला सामाजिक उपन्यास माना जाता है। वहीं बात कर लें कि हिंदी के प्रथम उपन्यास कौन सा है, इसका आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है कि हिंदी का प्रथम प्रथम उपन्यास जो है उसे किसे माना जाता है। सन 1950 से पहले हिंदी कविता किस कविता के रूप में जानी जाती है? सन 1950 से पहले हिंदी कविता किस कविता के रूप में जानी जाती थी? तो राइट आंसर क्या है? प्रयोगवादी। किसके नाम से जानी जा, जानी जाती थी? प्रयोगवादी के नाम से जानी जाती थी। नेक्स्ट देखते हैं, ब्रज भाषा का सर्वोत्तम कवि है। ब्रज भाषा का सर्वोत्तम कवि है, तो इसका राइट आंसर क्या है? किसे माना जाता है? सूरदास जी को माना जाता है। किसे? सूरदास को। नेक्स्ट क्वेश्चन, आदिकाल के बाद हिंदी में किस साहित्य का उदय हुआ? आदिकाल के बाद हिंदी साहित्य में किस साहित्य का उदय हुआ, ये आपसी से पूछा जा रहा है। तो इसका राइट आंसर क्या है? भक्ति साहित्य का। किसका उदय हुआ था? भक्ति साहित्य का उदय हुआ था। नेक्स्ट देखते हैं अब, निर्गुण भक्ति काव्य के प्रमुख कवि हैं। निर्गुण भक्ति काव्य के प्रमुख कवि हैं। तो राइट आंसर क्या है? कबीरदास। कौन है? कबीरदास जी जो हैं निर्गुण भक्त काव्य के प्रमुख कवि हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अब, किस काल को स्वर्ण काल कहा जाता है? किस काल को स्वर्ण काल कहा जाता है? तो भक्ति काल को दोस्तों स्वर्ण काल कहा जाता है, ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, हिंदी का आदि कवि किसे माना जाता है? हिंदी का आदि आदि कवि किसे माना जाता है? तो राइट आंसर क्या है? शंभु को जो है हिंदी का आदि कवि माना जाता है। नेक्स्ट, आधुनिक काल का समय कब से माना जाता है? आधुनिक काल का समय कब से माना जाता है? तो 1900 से अब तक का जो समय है वो आधुनिक काल के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट देखते हैं, जयशंकर प्रसाद की सर्वश्रेष्ठ रचना कौन सी है? जयशंकर प्रसाद की सर्वश्रेष्ठ रचना कौन सी है? तो राइट आंसर क्या है? कामायनी जो है दोस्तों जयशंकर प्रसाद की सर्वश्रेष्ठ रचना मानी जाती है। नेक्स्ट देखते हैं, बिहारी ने क्या लिखे हैं? बिहारी ने क्या लिखे हैं? तो इन्होंने दोस्तों बिहारी के दोहे लिखे हैं। क्या? दोहे लिखे हैं। नेक्स्ट देखते हैं, कबीर किसके शिष्य थे? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है दोस्तों। कबीर आखिर किसके शिष्य थे, ये बार बार पूछा जाता है। तो कबीर जो थे रामानंद के शिष्य थे। किसके? रामानंद के शिष्य थे। कबीर ने क्या लिखा है? सा, साखी शब्द रमैनी की रचना इन्होंने की है और इन तीनों का संग्रह दोस्तों बीजक कहलाता है। उस बीजक में ये तीनों संग्रह जो है व्यवस्थित किए गए हैं। नेक्स्ट देखते हैं, पद्मावत महाकाव्य कौन सी भाषा में लिखा गया है? पद्मावत जो महाकाव्य है ये किस भाषा में लिखा गया है, ये आपसी से पूछा जा रहा है। तो राइट आंसर क्या है? अवधी। किस में लिखा गया है? अवधी में। चंपू किसे कहा जाता है? चंपू किसे कहा जाता है, ये आपसे से पूछा जा रहा है। इंपॉर्टेंट है, ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है, चंपू आखिर किसे कहते हैं। इसे देखकर स्टूडेंट जो है कंफ्यूज हो जाते हैं, आखिर चंपू किसे कहते हैं। तो गद्य और पद्य के मिश्रित रचना को चंपू कहा जाता है। क्या? गद्य और पद्य के मिश्रित रचना को चंपू कहा जाता है। नेक्स्ट देखते हैं अब, कलाधर उपनाम से कविता कौन सी कवि लिखते थे? कलाधर उपनाम से कविता कौन से कवि लिखते थे, ये आपसे से पूछा जा रहा है। तो जयशंकर प्रसाद जो है ये कलाधर उपनाम से कविता लिखते थे। नेक्स्ट देखते हैं, रसनिधि किस कवि का उपनाम है? रसनिधि किस कवि का उपनाम है? तो राइट आंसर क्या है? पृथ्वी सिंह। पृथ्वी सिंह का उपनाम क्या है? रसनिधि है। क्या दोस्तों? रसनिधि। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे आप मार्क करिएगा। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, आखिर रसनिधि किस कवि को कहा जाता है? तो पृथ्वी सिंह को। प्रेमचंद के अधूरे उपन्यास का नाम बताइए। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी कई बार पूछा जा चुका है कि प्रेमचंद के अधूरे जो उपन्यास है उसका नाम क्या है। तो इसका राइट आंसर क्या है? मंगलसूत्र। मंगलसूत्र जो है प्रेमचंद्र जी का जो है अधूरा उपन्यास है। नेक्स्ट देखते हैं, हिंदी का सर्वाधिक नाटककार कौन है? हिंदी का सर्वाधिक नाटककार कौन है? तो राइट आंसर क्या है? जयशंकर प्रसाद जी जो है हिंदी में सबसे अधिक जो है नाटककार इन्होंने ही किया है। नेक्स्ट देखते हैं अब, तुलसीकृत रामचरितमानस में कौन सी भाषा का प्रयोग किया गया है? तुलसीकृत रामचरितमानस में कौन सी भाषा का प्रयोग किया गया है? तो राइट आंसर क्या है? अवधी भाषा का। किसका? अवधी भाषा का इसमें प्रयोग किया गया है। नेक्स्ट देखते हैं, अब इम्पोर्टेंट क्वेश्चन और आ जाते हैं दोस्तों, यहाँ से बार बार क्वेश्चन रिपीट होते हैं। एकांकी के जन्मदाता कौन है? एकांकी के जन्मदाता कौन है? तो धर्मवीर भारती। धर्मवीर भारती जो है एकांकी के जन्मदाता इन्हें माना जाता है। नेक्स्ट, मीराबाई ने किस भाव से कृष्ण की उपासना की है? मीराबाई ने किस भाव से कृष्ण की उपासना की है? तो राइट आंसर क्या है? माधुर्य भाव से इन्होंने कृष्ण की उपासना की है। नेक्स्ट देखते हैं अब, रामचरितमानस का प्रधान रस कौन सा है? रामचरितमानस का प्रधान रस कौन सा है? तो शांत रस जो है रामचरितमानस का प्रधान रस माना जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, सबसे पहले अपनी आत्मकथा हिंदी में किसने लिखी? सबसे पहले अपनी आत्मकथा हिंदी में किसने लिखी? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने सर्वप्रथम अपनी आत्मकथा हिंदी में लिखी थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो दोस्त अगर सभी लोग नहीं पढ़े रहते हैं तो ये छोड़ देते हैं, लेकिन आप सभी पढ़ रहे हैं तो आप सभी ऐसे क्वेश्चन बनाने में भी सक्षम होंगे। हिंदी कविता का पहला महाकाव्य कौन सा है? हिंदी कविता का पहला महाकाव्य कौन सा है? तो पृथ्वीराज रासो जो है हिंदी कविता का पहला महाकाव्य माना जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, हिंदी के सर्वश्रेष्ठ प्रकाशित पत्र का नाम क्या है? हिंदी के सर्व सर्वप्रथम प्रकाशित पत्र का नाम क्या है? हिंदी के सर्वप्रथम प्रकाशित पत्र का नाम क्या है? तो राइट आंसर क्या है? उर्तंत मार्तंड जो है जो है हिंदी का सर्वप्रथम प्रकाशित पत्र माना जाता है।
नेक्स्ट देखते हैं, हिंदी साहित्य की प्रथम कहानी है। हिंदी साहित्य की प्रथम कहानी क्या है? तो इंदुमती जो है ये हिंदी साहित्य की प्रथम कहानी है दोस्तों। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है हिंदी साहित्य की प्रथम कहानी कौन सी है। मैला आंचल है, इंदुमती है, आंगन के द्वार है, आंसू है, इस प्रकार दिया जाता है ऑप्शन। तो आपका राइट आंसर क्या है? इंदुमती जो है हिंदी की प्रथम कहानी मानी जाती है। नेक्स्ट देखते हैं, आंचलिक रचनाएं किससे संबंधित है? आंचलिक रचनाएं किससे संबंधित है? तो क्षेत्र विशेष से। किससे संबंधित है? क्षेत्र विशेष से या संबंधित है। नेक्स्ट देखते हैं, पृथ्वीराज पृथ्वीराज रासो किस काल की रचना है? पृथ्वीराज रासो किस काल की रचना है? तो राइट आंसर क्या है? आदिकाल की रचना है। किसकी है? आदिकाल की रचना पृथ्वीराज रासो है। नेक्स्ट देखते हैं, हिंदी गद्य का जन्मदाता किसको माना जाता है? हिंदी गद्य का जन्मदाता किसे माना जाता है? तो राइट आंसर क्या है? भारतेंदु हरिश्चंद्र जी को। किसको? भारतेंदु हरिश्चंद्र जी को हिंदी साहित्य का जन्मदाता माना जाता है। नेक्स्ट देखते हैं अब अगला क्वेश्चन हमारा है, कवि कालिदास की अभिज्ञान शकुंतलम का हिंदी अनुवाद किसने किया? कवि कालिदास की अभिज्ञान शकुंतलम का हिंदी अनुवाद किसने किया? तो राइट आंसर क्या है? राजा लक्ष्मण सिंह ने। किसने? राजा लक्ष्मण सिंह ने। जो कवि थे कालिदास, उनकी अभिज्ञान शकुंतलम शकुंतलम जो रचना थी उसका हिंदी में अनुवाद किया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पद्य साहित्य को कितने भागों में बांटा गया है? पद्य साहित्य को कितने भागों में बांटा गया है? तो पंद्रह भागों में। कितने? पंद्रह भागों में पद्य साहित्य को बांटा गया है। नेक्स्ट देखते हैं अब, कवि नरेंद्र शर्मा ने राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के निधन से प्रभावित होकर कौन सी रचना की? कवि नरेंद्र शर्मा ने राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के निधन से प्रभावित होकर कौन सी रचना की? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है ये क्वेश्चन। तो राइट आंसर क्या है? रक्त चंदन की रचना किसकी की है? रक्त चंदन की रचना इन्होंने की थी। नाट्यशास्त्रकारों द्वारा अमान्य रस कौन सा है? नाट्यशास्त्रकारों द्वारा अमान्य रस कौन सा है? तो बीभत्स रस जो है दोस्तों, इसे नाट्यशास्त्रों ने जो है स्वीकार नहीं किया है। नेक्स्ट देखते हैं अब, काव्य शास्त्र का प्राचीनतम नाम क्या था? काव्य शास्त्र का प्राचीनतम नाम क्या था? तो राइट आंसर क्या है? अलंकार शास्त्र। क्या था? अलंकार शास्त्र इसका नाम था। रीति संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? रीति संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो आचार्य वामन। कौन थे? आचार्य वामन जो थे रीति संप्रदाय के संस्थापक थे। अगर फ्रेंड्स आप सभी वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो हिंदी साहित्य का एक भी क्वेश्चन इससे बाहर नहीं जाने वाला है, क्योंकि दोस्तों मैंने उसी क्वेश्चनों को यहाँ पर पुटअप किया है जो बार बार रिपीट हो रहे हैं और सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। अगर दोस्तों आप सभी को वीडियो पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो वीडियो को शेयर करिएगा और आप भी चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपका अपना ये चैनल और आगे बढ़ सके। चलिए देखते हैं अब आगे का क्वेश्चन। हिंदी में काव्यशास्त्र के प्रथम आचार्य कौन है? हिंदी में काव्यशास्त्र के प्रथम आचार्य कौन है? तो राइट आंसर क्या है? केशवदास। कौन है? केशवदास जी हैं। नेक्स्ट देखते हैं, हिंदी शब्द किस शब्द से बना है? हिंदी शब्द सॉरी दोस्तों, साहित्य शब्द किस शब्द से बना है? साहित्य शब्द किस शब्द से बना है? तो राइट आंसर क्या है? साहित्य शब्द से। किससे? साहित्य शब्द से साहित्य शब्द बना है। हिंदी साहित्य में जीवनी साहित्य का प्रारंभ किस युग में हुआ? हिंदी साहित्य में जीवनी साहित्य का प्रारंभ कौन से युग में हुआ? तो राइट आंसर क्या है? भारतेंदु युग में। किसमें हुआ है? भारतेंदु युग में। नेक्स्ट देखते हैं, अगला हमारा क्वेश्चन है दो फ्रेंड्स, हिंद अगला हमारा क्वेश्चन है, हिंदी भाषा और साहित्य के लेखक हैं। हिंदी भाषा और साहित्य के लेखक हैं। तो राइट आंसर क्या है? श्याम सुंदर दास। कौन है? श्याम सुंदर दास जी जो हैं हिंदी भाषा और साहित्य के लेखक हैं। नेक्स्ट देखते हैं, अगला हमारा क्वेश्चन है, मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है यह किसने कहा? मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है यह किसने कहा था, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो राइट आंसर क्या है? अरस्तु ने कहा। किसने? अरस्तु ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, भाषा किसे कहते हैं? भाषा किसे कहते हैं ये आपसे से पूछा गया था। तो मनुष्य अपने मानसिक विचारों की अभिव्यक्ति के लिए जिस माध्यम का प्रयोग करता है वह भाषा कहलाती है। मनुष्य अपने मानसिक विचारों की अभिव्यक्ति के लिए जिस माध्यम का प्रयोग करता है उसे भाषा कहते हैं। और वैसे दोस्तों भाषा मुख्य रूप से दो ही प्रकार की होती है, लेकिन तीन प्रकार का माना जाता है। एक सांकेतिक भाषा, एक मौखिक भाषा, एक लिखित भाषा। लिखित भाषा वह भाषा है जिसमें मनुष्य अपने मन के भाव एवं विचारों को लिखकर प्रकट करता है तथा दूसरा व्यक्ति उसे पढ़कर समझता है, उसे लिखित भाषा कहते हैं। इस प्रकार आप मौखिक भाषा का भी डिफिनेशन बना सकते हैं और सांकेतिक भाषा का भी डिफिनेशन आप बना सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, भाषा शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई है? भाषा शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई है? तो राइट आंसर क्या है दोस्तों? भाषा शब्द की उत्पत्ति संस्कृत के भाष धातु से हुई है। किससे? संस्कृत के भाष धातु से भाषा शब्द की उत्पत्ति हुई है। नेक्स्ट देखते हैं, सामान्य शब्दों में हम भाषा को किस तरह से व्यक्त करते हैं करते हैं या व्यक्त करेंगे? सामान्य शब्दों में हम भाषा को किस तरह व्यक्त करेंगे? तो भाषा वह साधन है जिसके द्वारा मनुष्य अपने भावों या विचारों को बोलकर या लिखकर दूसरों तक पहुंचाता है, उसे क्या कहते हैं? उसे भाषा कहते हैं।
भाषा को मोटे रूप में कितने भागों में बांटा गया है? भा, भाषा को मोटे रूप में कितने भागों में बांटा गया है? तो राइट आंसर क्या है? भाषा को मोटे रूप में दो भागों में बांटा गया है, एक मौखिक भाषा, एक लिख, एक लिखित भाषा, एक मौखिक भाषा। मैंने अभी ऊपर ही आप सभी को बताया कि भाषा को मुख्य रूप से दो भागों में बांटा जाता है, एक मौखिक भाषा, एक लिखित भाषा। और अगर वैसे देखा जाए तो तीन प्रकार की भाषा होती हैं। और लिखित भाषा कौन सी भाषा को लिखित भाषा कहते हैं, ये भी आप यहाँ पर देख लीजिएगा। अब तो लिखित भाषा वह भाषा है जिसमें मनुष्य अपने मन के भाव एवं विचारों को दूसरों के सामने लिखकर प्रकट करता है तथा दूसरा व्यक्ति उसे पढ़कर समझता है, उसे लिखित भाषा कहते हैं। जैसे मैंने आपको यहाँ पर लिखकर, मैंने लिखा है, आप सही से पढ़ रहे हैं तो आप समझ रहे हैं कि भाषा को मोटे रूप से कितने भागों में बांटा गया है। तो ये कौन सा है? ये लिखित भाषा है। अब मौखिक भाषा क्या है? मौखिक भाषा वह है तो जिसमें कोई व्यक्ति अपने मन के भाव एवं विचारों को दूसरे के सामने बोलकर प्रकट करता है तथा दूसरा व्यक्ति उसे सुनकर समझता है, उसे मौखिक भाषा कहते हैं। जैसे मैं आप सभी को पढ़ा रहा हूँ, बोल रहा हूँ और आप सभी सुन रहे हैं, तो ये कौन सी भाषा है? ये मौखिक भाषा है, ये भी आप याद रखिएगा। चलिए आगे का क्वेश्चन अब देखते हैं। हिंदी भाषा का संबंध किस लिपि से है? हिंदी भाषा का संबंध किस लिपि से है? तो राइट आंसर क्या है? देवनागरी लिपि से। किससे है? देवनागरी लिपि से इसका संबंध है। वहीं बात कर लें कि अंग्रेजी की लिपि कौन सी है, तो रोमन है। पंजाबी की कौन सी है? गुरुमुखी है। और अगर बात कर लें कि ये उर्दू की क्या है, तो फारसी है, ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, बोलने वालों की संख्या की दृष्टि से हिंदी का विश्व में कौन सा स्थान है? बोलने वालों की संख्या की दृष्टि से हिंदी का विश्व में कौन सा स्थान है? तो राइट आंसर क्या है? तीसरा स्थान है। कौन सा है? तीसरा स्थान हिंदी का है। नेक्स्ट देखते हैं अब, सूरदास के काव्य किस भाषा में है? सूरदास के का के जो काव्य हैं किस भाषा में है, ये आपसे से पूछा जा रहा है, तो ब्रज भाषा में है। किसमें है? ब्रज भाषा में। संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया कि संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी? संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया कि संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी? तो राइट आंसर क्या है? अनुच्छेद 343 में यह कहा गया है दोस्तों कि हिंदी जो है संघ की राजभाषा होगी और लिपि जो होगी देवनागरी होगी। नेक्स्ट देखते हैं, हिंदी शब्द की व्युत्पत्ति कहाँ से हुई? हिंदी शब्द हिंदी शब्द की व्युत्पत्ति कहाँ से हुई? तो सिंध से हुई है। कहाँ से? सिंध से हुई है। नेक्स्ट देखते हैं, वर्तमान हिंदी का प्रचलित रूप कैसा है? वर्तमान हिंदी का प्रचलित रूप कैसा है? तो खड़ी बोली है। कैसा है? खड़ी बोली है। नेक्स्ट देखते हैं, जिन ध्वनियों के संयोग से शब्दों का निर्माण होता है उन्हें क्या कहते हैं? जिन ध्वनियों के संयोग से या मेल से शब्दों का निर्माण होता है उन्हें क्या कहते हैं? उसे वर्ण कहते हैं। क्या कहते हैं? वर्ण कहते हैं। स्वरों की संख्या कितनी है? तो राइट आंसर क्या है? ग्यारह स्वर हैं। कितने हैं? ग्यारह स्वर हैं।
नेक्स्ट देखते हैं, हिंदी मानक वर्णमाला में कुल कितने वर्ण हैं? हिंदी मानक वर्णमाला में कुल, कुल कितने वर्ण हैं? तो राइट आंसर क्या है? जो है दोस्तों बावन वर्ण है। कितने? बावन वर्ण। अंतस्थ अंतस्थ व्यंजनों की संख्या कितनी है? अंतस्थ व्यंजन की संख्या कितनी है ये आपसे से पूछा जा रहा है, तो चार है। अंतस्थ व्यंजन कितने हैं? चार हैं। आगे देखते हैं, हिंदी वर्णमाला को कितने भागों में विभक्त किया गया है? हिंदी वर्णमाला को कितने भागों में विभक्त किया गया है? तो राइट आंसर क्या है? दो भागों में। कितने? दो भागों में, एक स्वर एक व्यंजन, दो भागों में इस प्रकार बांटा गया है। नेक्स्ट देखते हैं, हिंदी वर्णमाला में स्पर्श व्यंजनों की संख्या कितनी है? हिंदी वर्णमाला में स्पर्श व्यंजनों की संख्या कितनी है? तो राइट आंसर क्या है फ्रेंड्स? पच्चीस। कितनी है? पच्चीस है। का वर्ग, चा वर्ग, टा वर्ग, ता वर्ग, पा वर्ग, इस प्रकार जो बांटे गए हैं ये पांच वर्ण हैं। का खा गंगा, चा चा जइया, टा टा डाड़ा, ता ता धन्ना, पा फा बा बम्मा, इस प्रकार दोस्तों जो बांटे गए हैं ये पच्चीस जो है स्पर्श व्यंजन में आते हैं। मात्रा के आधार पर हिंदी स्वरों के दो भेद कौन से हैं? मात्रा के आधार पर हिंदी स्वरों के दो भेद कौन से हैं? तो हास्य स्वर और दीर्घ स्वर। हास्य स्वर किसे कहते हैं? जिन स्वरों का उच्चारण करने में कम समय लगता है उसे हास्य स्वर कहते हैं। जैसे आ, ई, जैसे आ है, ई है, उ है, ये सब हास्य स्वर हैं। चार चार हास्य स्वर होते हैं। और दीर्घ स्वर किसे कहते हैं? तो जिन वर जिन स्वरों का उच्चारण करने में हास्य स्वर से दुगुना समय लगे उसे दीर्घ स्वर कहते हैं। जैसे आ, इसे क्या कहते हैं? आ। इसे क्या कहते हैं? ई, उ। अगर सिंपल उ बोलेंगे उ, इसे बोलेंगे तो उ, इसे बोलेंगे आ, लेकिन इसे, इसे बोलेंगे तो आ, इस प्रकार बोलेंगे। तो हास्य स्वर से दोगुना समय लगेगा तो क्या होगा? होगा दोस्तों दीर्घ स्वर। लेकिन अगर हास्य स्वर से अगर बात करें कि उच्चारण करने में कम समय लगता है तो उसे हास्य स्वर करते हैं। दीर्घ स्वरों की संख्या कितनी है? सात है। हास्य स्वरों की संख्या कितनी है? ग्या जो है चार है। नेक्स्ट देखते हैं, छा वर्ण किसके योग से बना है? छा वर्ग, छा वर्ण जो है किसके योग से बना है? तो का और सा से बनकर जो है छा तैयार हुआ है। नेक्स्ट देखते हैं, हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या है। हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या कितनी है ये आपसे इसे पूछा जा रहा है। तो तैंतीस व्यंजन है। कितने हैं? तैंतीस व्यंजन है। नेक्स्ट देखते हैं, सूरदास का काव्य किस भाषा में है? सूरदास का काव्य किस भाषा में है? तो ब्रज भाषा में है। किस भाषा में? ब्रज भाषा में है।
हिंदी साहित्य सम्मेलन प्रयाग की स्थापना कब हुई? हिंदी साहित्य सम्मेलन प्रयाग की स्थापना कब हुई? तो राइट आंसर क्या है? 1910 ईस्वी में। कब हुई थी? 1910 ईस्वी में हुई थी। संविधान की आठवीं अनुसूची में उल्लेखित भारतीय भाषाओं की संख्या है। संविधान की आठवीं अनुसूची में उल्लेखित भारतीय भाषाओं की संख्या कितनी है? तो राइट आंसर क्या है? बाईस भाषाएं हैं। कितनी है? बाईस भाषाएं हैं। हिंदी की विशिष्ट बोली ब्रज भाषा किस रूप से में सबसे अधिक प्रसिद्ध है? हिंदी की प्रसिद्ध या विशिष्ट बोली ब्रज भाषा किस रूप में अधिक प्रसिद्ध है? तो राइट आंसर क्या है? काव्य भाषा में। किस भाषा में अधिक ब्रज भाषा अधिक प्रसिद्ध है? तो काव्य भाषा में प्रसिद्ध है। दोस्तों ये ऐसे क्वेश्चन है जो आप सभी के एग्जाम में डायरेक्ट भेजेंगे, आप इसे बिना याद करें एग्जाम दिए नहीं जा सकते हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें हिंदी साहित्य आती है तो आप सभी के लिए वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये। दोस्तों देवनागरी लिपि किस लिपि का विकसित रूप है? देवनागरी लिपि जो है किस लिपि का विकसित रूप है? तो राइट आंसर क्या है? ब्राह्मणी लिपि। किसका है? ब्राह्मणी लिपि का है विकसित रूप है। रामायण, महाभारत आदि ग्रंथ कौन सी भाषा में लिखे गए हैं? रामायण, महाभारत आदि ग्रंथ जो है कौन सी भाषा में लिखे गए हैं? तो राइट आंसर क्या है? आर्य भाषा। किस में लिखे गए हैं? आर्य भाषा में लिखे गए हैं। विद्यापति की प्रसिद्ध रचना पदावली किस भाषा में लिखी गई है? विद्यापति की प्रसिद्ध रचना जो पदावली है किस भाषा में लिखी गई है? तो राइट आंसर क्या है? मैथिली भाषा में। किस में लिखी गई? मैथिली भाषा में लिखा गया है। भारत में हिंदी का संवैधानिक स्वरूप है। भारत में हिंदी का संवैधानिक स्वरूप कौन सा है? तो राइट आंसर क्या है? यह राजभाषा है। क्या है? राजभाषा है। हिंदी राष्ट्रभाषा नहीं है, ये आप याद रखिएगा, क्योंकि यह एग्जाम में कई बार पूछी गई है कि हिंदी कौन सी भाषा है। ऑप्शन में रहेगा राजभाषा, राष्ट्रभाषा, या फिर दोस्तों ऐसे दिया जाएगा राज्य और राष्ट्र दोनों, या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर क्या है? राजभाषा। बहुत से लोग क्या करते हैं, राष्ट्रभाषा मार देते, टिक कर देते हैं, लेकिन राष्ट्रभाषा टिक नहीं करना है आप सभी को, आप सभी को राजभाषा ही टिक करना है। किस अनुच्छेद में हिंदी का वर्णन ऐसा किया गया क्या राजभाषा है? अनुच्छेद 343, ये भी आप याद रखिएगा। अगर बात करें भाषाओं का वर्णन संविधान की किस अनुसूची में किया गया है, तो अनुसूची आठ में किया गया है। अनुसूची आठ में पहले आठ भाषाएं थी, लेकिन वर्तमान में पहले चौदह भाषाएं थी, लेकिन वर्तमान में कितने हो गई हैं? बाईस हो गई हैं, ये भी आप याद रखिएगा। जाटू किस बोली का उपनाम है? जाटू किस बोली का उपनाम है? तो बोगरू। किसका है? बोगरू का दोस्तों जो है जाटू जो है बोगरू का उपनाम है, ये भी आप याद रखिएगा। एक मनई के दुई बेटवे रहीन, यह अवतरण हिंदी की किस बोली में है? एक मनई के दुई बेटवे रहीन, यह अवतरण हिंदी की किस बोली में है? तो राइट आंसर क्या है? भोजपुरी। किसके है? भोजपुरी में दोस्तों इसका वर्णन किया गया है।
नेक्स्ट देखते हैं, हिंदी का पहला नाटक कौन सा है? हिंदी का पहला नाटक कौन सा है? तो नहुस। नहुस जो है हिंदी का पहला नाटक है। नेक्स्ट देखते हैं, कबीर दास की भाषा थी। कबीर दास की भाषा कौन सी थी? तो राइट आंसर क्या है इसका? सदुक्कड़ी जो है कबीर दास की भाषा थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कलम का जादूगर किसे कहा जाता है? कलम का जादूगर किसे कहा जाता है? तो राइट आंसर क्या है? राम वृक्ष बेनीपुरी को कलम का जादूगर कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रगतिवादी उपयोग उपयोगितावाद का दूसरा नाम क्या है? यह कथन किसका है? क्वेश्चन एक बार फिर से देख लें यहाँ पर, प्रगतिवादी उपयोगितावाद का दूसरा नाम है, यह कथन किसका है? तो राइट आंसर क्या है? राम, राम बिलास शर्मा का। किसका है? राम विलास शर्मा का यह नाम है। नेक्स्ट देखते हैं, रामचरितमानस में कुल कितने कांड हैं? रामचरितमानस में कुल कितने कांड हैं? तो राइट आंसर क्या है? सात कांड हैं। कितने हैं? सात कांड हैं। नेक्स्ट देखते हैं, हिंदी साहित्य के इतिहास के रचयिता कौन है? हिंदी साहित्य के इतिहास के रचयिता कौन है? तो राइट आंसर क्या है इसका फ्रेंड्स? आचार्य रामचंद्र शुक्ल। कौन है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल है। नेक्स्ट देखते हैं, गीत गोविंद की किस भाषा में है? गीत गोविंद किस भाषा में है? तो संस्कृत भाषा में है। किस भाषा में? संस्कृत भाषा में है। अगला क्वेश्चन, लोकनायक किसको कहा जाता है? लोकनायक किसको कहा जाता है? तो कालिदास, सॉरी दोस्तों, तुलसीदास जी को। किसे? तुलसीदास जी को जो है लोकनायक कहा जाता है। इंदिरापति किसे कहा जाता है? इंदिरापति किसे कहा जाता है? तो विष्णु को। किसको? विष्णु को। आज का लास्ट क्वेश्चन हमारा, पंचतंत्र क्या है? पंचतंत्र क्या है? तो एक कहानी संग्रह है। क्या है? कहानी संग्रह है। आप सभी के लिए एक होमवर्क क्वेश्चन है, आप सभी को बताना है आंसू, आंसू जो रचना है ये किसकी रचना है? आप सभी को इसका आंसर जो है कमेंट बॉक्स में बताना है। और आप सभी को यह भी बताना है आप सभी को वीडियो कैसा लगा। अगर वीडियो पसंद आ रहा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें अगर चैनल पर नए हैं, और वीडियो को अपने फ्रेंड के पास शेयर करें ताकि आपका अपना ये चैनल और आगे बढ़ सके। और अगर दोस्तों क्लास की पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम को ज्वाइन करना ना भूलें। टेलीग्राम की जो लिंक है दोस्तों आप सभी को डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, वहां से आप सभी टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। Thank for watching this video.